अगर आप C T the Brahmastra batch में ज्वाइन करना चाहते हैं या जीएस गुरुज ज्वाइन करना चाहते हैं या फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, SSC EXAMS के लिए न्यू बैचेस स्टार्ट हुए हैं। अगर आप इन बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो unacademy की ऐप इंस्टॉल करिए। unacademy की ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको SSC EXAMS कैटेगरी चूज करना है। उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन करने के बाद रेफरल कोड की जगह आपको PMYT कोड अप्लाई करना है। जैसे ही आप PMYT कोड अप्लाई कर देंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे, अपने घरों में होंगे। देखो, आप सभी का एक मेजर डाउट हमेशा बना रहता है कि SSC EXAMS के लिए जो QUESTION PAPER SET है वो कौन बनाता है, tcs या फिर SSC। अब tcs कौन है, कौन एग्जामिनेशन के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको सेट करता है, ये चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ और WITH PROOF मैं आपको बताऊंगी कि एक्चुअल में जो QUESTION PAPER है वो कौन बनाता है, कि जो QUESTION PAPER है वो आखिर सेट कौन करता है। देखो, जैसा कि आपको पता है कि जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन आपका स्टार्ट हुआ था 2016 से। तो 2016 से ही जो QUESTION PAPER है वो हमेशा vendor सेट करता आ रहा है। ये जो आपको मैं दिखाने वाली हूँ ये आपका RFP, रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल, यानी कि जो vendor के लिए नोटिफिकेशन था। यहाँ पे देखो question set, the service provider यानी कि जो vendor है must ensure a robust mechanism for preparation of questions and a secure mechanism for the transmission of the same to the computer notes during examination. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रिपरेशन ऑफ क्वेश्चन किसकी जिम्मेवारी होती है, सर्विस प्रोवाइडर यानी कि आपका जो vendor होता है वही QUESTION PAPER बनाता है। आप यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं। अब tcs, आपको पता है पहले जो vendor था वो सिफी था, बट अभी के टाइम पे tcs आपके एग्जामिनेशंस कंडक्ट कराता है, तो जो QUESTION PAPER बनाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऊपर ही है। अब बात कर लेते हैं एक आरटीआई की। आरटीआई, ये जो आरटीआई है ये पुरानी है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको ये क्वेश्चन सबसे पहले यही पूछा गया था कि SSC EXAMS के लिए QUESTION PAPER कौन सेट करता है, तो इसका रिप्लाई आया था, आप देख सकते हैं clearly, the decision in the matter is taken on case by case basis by the commission and the question paper is accordingly prepared as per the guidelines of the commission. Commission सिर्फ गाइडलाइंस दे सकता है, लेकिन वो देता है, लेकिन वो प्रिपेयर नहीं करता। QUESTION PAPER हमेशा जो सर्विस प्रोवाइडर होगा वही प्रिपेयर करेगा। आपको ये जानकर बहुत शौक लगा होगा, लेकिन एक्चुअल में QUESTION PAPER आपका सर्विस प्रोवाइडर ही सेट करेगा। गाइडलाइंस का मतलब ये नहीं है कि SSC बताएगा कि ये होना चाहिए वो होना चाहिए। गाइडलाइंस का मतलब देखो, जैसे कि अगर इसी की बात की जाए, इसी आरएफपी की बात की जाए, तो इसी में एक क्लॉज था कि 100 में से आपके 2 से ज्यादा क्वेश्चंस गलत नहीं होने चाहिए, या इस टाइप की जो गाइडलाइंस होती हैं उन वो सिर्फ SSC दे सकता है, लेकिन जो एक्चुअल QUESTION PAPER है वो आपका सर्विस प्रोवाइडर यानी कि vendor जो कि फिलहाल के टाइम पे tcs है वही प्रिपेयर करता है। इसीलिए तो बस vendor के चेंज होना हो जाने से जो QUESTION PAPER के लेवल में जो डिफरेंस आता है वो इसी वजह से आ जाता है, ठीक है। तो ये डाउट मैंने आपका अच्छे से क्लियर कर दिया कि QUESTION PAPER कौन बनाता है, tcs बनाता है, SSC नहीं बनाती है, ठीक है।
साढ़े छः से साढ़े सात आपकी राहुल सर आपको जीएस कवर कराते हैं और उसके बाद आठ से नौ आपकी क्लास होती है जिसमें मेंस के एमसीक्यू सॉल्व कराई जाती हैं। ये सभी क्लासेस हंड्रेड परसेंट फ्री फ्री हैं हर एक एस्पिरेंट के लिए, तो ये क्लासेस आप ज़रूर अटेंड करो। अगर आप सक्षम हो, फाइनेंशियली कैपेबल हो तो आप प्लस पे पढ़ सकते हो।
अगर आप C T the Brahmastra batch में ज्वाइन करना चाहते हैं या जीएस गुरुज ज्वाइन करना चाहते हैं या फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, SSC EXAMS के लिए न्यू बैचेस स्टार्ट हुए हैं। अगर आप इन बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो unacademy की ऐप इंस्टॉल करिए। unacademy की ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको SSC EXAMS कैटेगरी चूज करना है। उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन करने के बाद रेफरल कोड की जगह आपको पीएमवाईटी कोड अप्लाई करना है। जैसे ही आप पीएमवाईटी कोड अप्लाई कर देंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।